नवसकार दोस्तो, हर गम को पाला नहीं चाता, कांच की चीजों को उचाला नहीं चाता, कुछ करना है तो मैनत करो, हर बात को ओलिज बेल कहकर टाला नहीं चाता नवस्का दुस्तों रादे रादे स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चनल गीतागान रासीपल में आज हम बात करने जा रहे हैं सिंगरासी वालों की सिंगरासी वालों को 11 मई दिन बुदवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में किनकिन चियों से साबदर रहना होगा और सिंगरासी वालों को आने वाले समय में वे कौन-कौन से कुसकवरी मिले वाली है तो दोस्तों आईन शुड़े में आपको बताएंगे सिंगरासी वालों को पारकवार जीवन कैसा रहेगा उनका बेनिश प्यापर कैसा चलेगा उनका प्रेम समन्द कैसा रहेगा और साती सात उनका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो आई इन शुड़े में आएका शंपूर रास्पल बताएंगे अगर दोस्तो आपकी भी सिंगर आसी है तो इसे सस्का जरू करें और साती सात बेल आइकान ओल पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेसर मिल सके दोस्तो अब बात करते हैं आज के पंचांग की 11 मई 2022 दिन बुदवार आज की तितिये 10 में आज का नचत्तर पूरवा फालगुन नचत्त पच चरदा है सुक्र पच आज सुर उद्य होगा सुबह 5 बज के 33 मिनट पर और सुर अस्त होगा साम 7 बज के 2 मिनट पर दोस्तो आज का सुब समय कोई भी नहीं और आज का असुब समय है सुबह 11 बज के 50 मिनट से दुपर 12 बज के 44 मिनट तक रहेगा अगर दोस्तो आज आपको सुब करना चाहते हैं तो आप इस समय ना करें आपके लिए असुब होगा साथी आपको बताएं आज आपका लखी लंबर है नाइन और सुब रंग है सफेद और फ्रोजी दोस्तो अब बात करते हैं आज की रासिपल की बारे में आपका दिन कैसा रहेगा आज की चानते हैं तो दोस्तो आज आपके पास अपने सेयद के और लुक्सिस और जुड़ी चीजों को सुधानने के लिए पर्याप्त समय होगा बिन बुला या कोई मेमान आज घर में आ सकता है लेकिन इस मेमान की किसमत की बज़य से आज आपको आर्टिकलाफ हो सकता है गर के किसी सदस्य के बिवार की बज़य से आप परिसना रह सकते हैं आपको उनसे बात करने की जरूरत है रोमेंच अगदेन है क्योंकि आपके प्रिये का फोन आएगा नई योजनाए आकरसक होंगी और अच्छी आमदनी के जलिया सावित होंगी ऐसे लोगों से जुड़ने से बचे हैं जो आपकी प्रितिष्टा को आगात पहुँचा सकते हैं आपका जीवन साथी बिना जाने कुछ ऐसा खास काम कर सकता है जिसे आप कभी बुला नहीं पाएंगे साथी आपको बताएं आज के दिन आप बिना जज़ट बिस्टाम करेंगे अपने मासपेसियों को आराम देने के लिए तेल से मालिस करें जो लोग अपने करीवियों या रिष्टिदार के साथ मिलकर बिजनेस कर रहे हैं उन्हें आज बहुत सोच समझ कर कदम रखेनी के जरूरत है नहीं तो आर्थिक नुक्सान हो सकता है कुछ लोग आपके जुझलाज की बज़ए बन सकते हैं उन्हें नेजर अंदाज करें यात्रा के चलते रुमानी सम्मंद को बढ़ावा मिलेगा बिवसाइक साहितर सैयोक करेंगे और आप साथ मिलकर टलते आ रहे कामों को पूरा कर सकते हैं आज जीवन के कई एम मुद्दों पर आप घरवालों के साथ बैट कर बात कर सकते हैं आपकी बात हैं गरवालों को परिशान कर सकती हैं लेकिन इन बातों को हल अवस्य निकलेगा आज का दिन उम्दा में घरे जाने का है क्योंकि आप अपने जीवन साथी के साथ प्रेम के चरम का अनवब करेंगे साथ जार दोस्तों आपको बताएं आज आप सायद कुछ परिशानियों फसे रह सकते हैं ऐसे समय में आपको जो मदद मिलेगे उससे आपको बहुत रहत मिल सकती है कारशित्र में आपको अपनी सीमा को जानना चाहिए अगर काम आपकी सूच के अनुसा ना भी चले तो भी आपको परिशान नहीं होना चाहिए ये सारी परिशानियों आइस्ताई हैं जो कि समय के साथ अपने आपी खत्म हो जाएंगे आपकी मैनत और लगन आपके केरियर को बहुत उचाईयों पर ले जाएगे और आपको बहुत लाब होगा आज का दिन संपत्ती अत्वा सेयर बजार में निविस करने के लिए सोब है साथे साथ दोस्तों आज आप खुद को एनरजेटिक महसूस करेंगे इस उर्जा के साथ जिस काम को करेंगे वो समय पर पुरा हो जाएगा इस रासी के डाक्सर अपने अरवव का इस्तिमाल सई दिसा में करें तो उन्हें सफलता जरूर मिलेगे आयत तरक्की के कुछ ऐसे मामले सामने आएंगे जिसमें जीवन साथी की सला आपके लिए काफी वायतिमन साथित रहेगे इस रासी के जो लोग वर्किंग है उन्हें कोई नई जोब का ओफर मिल सकता है लमेट के लिए आएका दिन काफी बढ़िया रहेगा और दोस्तों आज आपको तरक्की के कुछ नई सादन मिलेंगे जीवन इस तरको और वैतर बनाने के लिए आप कोई संकल्प ले सकते हैं गर के सदस्यों के इच्छां को समझने की आपको कोसिस करने चाहिए आज अपने साथी के साथ प्यार से काम लें अपने प्रिया को कुछ रखने की आपको पूरी कोसिस करने चाहिए आज के दिन आपको कुछ मेत्वर्ण आर्थिक नेटे लेने की जरूरत है यह आपके बविस्ट को पिति बनित करने वाला है बिजनिस में रुका हुआ पैसा मिल सकता है आज आपके पास अधिक कार का बोज हो सकता है लेकिन गवराने की जरूरत नहीं है नौकरी कर रहे जातों को किसी महिला मित्र के सहयोग से पदो उन्नेती प्राप्त हो सकती है साथी साथ दोस्तों किसी तरह के चल अचल संपत्ती में पैसा लेगेगा और इससे आपको लाप भी होगा पुराना कर्ज चुका देंगे लाप पैटन आपके नाम से कोई संपत्ती या घर का कोई बड़ा सामानुई खरी सकता है सासुराल में अपोजे जेंटर वालों से आपको साब्दार रहना चाहिए एक्स्ता मेरेटर अफेर के यूग बन सकते हैं ऐसी इस्तती बने तो आपको खुद पर कंट्रोर करना चाहिए हड्डियों का कोई पुराना रोग है तो वह ठेक हो जाएगा क्या उसमें आज आपको कावी आरम देखने को मिलेगा आज कारिस्तल पर से करिमयों को सेयोग मिलेगा पढ़ाई या किसी सेमिनार के बज़े से आपको घर से बाहर भी जाना पढ़ सकता है साथी साथ दोस्तों आपको वताएं कुछ चरिस्ताई प्यार के छड़ों के कारण आपका बैव जिमन सांदार रहेगा नए रिष्टे सुकद होंगे आप परवार वालों के साथ बाहर गुमने की योजनाई भी बना सकते हैं आप अपनी बाढ़े द्वारा हर किसी को मो लेंगे आज अपनी उतकरस्त और विश्टो सनिय निर्यात्मक निपुरता के बलपर बित्र संबन्दी फैसिल लेने के लिए आज का दिन उत्तम देने आपको पैसे या बेवसाय संबन्दी एक रोमेंचर अफसर की पेस की जा सकती है आपकी कड़ी मेहनत का आपको इच्चित और लाबदायक पड़ाम मिलेगा स्वास्त उत्तम रहेगा आज एक नई स्वास्त वेवस्ता का प्रारम करने के लिए उप्रियोक देने आप बहुत सक्रिय और उर्जवान महसूस करेंगे दिल की सुनें आपका हिर्द्य आपका सई दिसा में मार के तरसन करेगा मन की इस्तती बिर्मित रहने के कारण आपस संभासन पिरवावित होगा और धेर रखें और अपने आपके साथ ज़्यादा ज़्यादी ना करें दोस्तो अब बात करते हैं आपकी लवलाइप की आपका प्रेम जीमन कैसा रहेगा आगी जानते हैं तो दोस्तो बैवेच जीमन में सामाण जस रहेगा मनुरंजन संभन्धी क्यारों में समय बतीत होगा साथी परवार में हस पराश खुशी का महर रहेगा पारिकवार बातवड में आज सुकत बना रहेगा प्रेम समंदों भी पिरवड़ता आएगी वर रोमेंटिक महर रहेगा निकट संबंदियों के यहां आप किसी कार की बज़य से चाह सकते हैं कापी समय बाद गर से निकलना पर लोगों से मिलना जुल्दा कुसी और इस्पूर्ति प्रिदान करेगा पारिक बारिक बाद वड़े में कुसी का महर रहेगा लेकिन आपके आपसे नीची मावले में तोड़ा बहुत मनमटाव रह सकता है लेकिन आप वेर्द की चिंता ना करें इससे आपकी सेयत पर फर्क पड़ सकता है साथी साथ आपको बता दें कि गर के सदी सदस से एक दूसरे के साथ समय बतीत करेंगे बहारी संबंदों से आपको साब्दान वा होसे रहना चाहिए इससे मान संबन हानी होने के संभावना है परवार के व्यक्ति आपसे को नाड़ाज की व्यक्त करेंगे क्योंकि काम के चलते आप बेस्त रहने से आप अपने परवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए आप उनके लिए समय जरूर निकालें दोस्तो अब बात करते हैं आपके हेल्थ की आपका स्वास्त कैसा रहेगा आगी जानते हैं तो दोस्तो, आई स्वास्त को लेकर आपके लिए इस्टतियां सामान रहेंगे, आज किसी तरह की कोई स्वास्त सम्मंद् शमस्या कोई उत्पन होने को नहीं है, दोस्तो, आपका स्वास्त बहुत ही अच्चा रहेगा, जिसके चलते आप अपने आपको तन्मुक्त वात तरोताया और तंदुस्त महसूस करेंगे दोस्तो साथ ही साथ आप अपने स्वास्तों को और भी एदर अच्छा रखने के लिए आप अपने खान पना के त्यान रखें और रोजाने योगे बैयाम करते रहें नवसका दोस्तों रादे रादे दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अवी तक सब्सक्राइम नहीं किया आए तो कर लें और साथ ही साथ वेल आइकन पॉल पर दवाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें